नमस्कार रादे-ह्रमाओ देओ मैं आपका आचार देओ आज अपनी चर्चा सनी देओ के नचछत्र परिवर्तन फिचल रहे हैं । सनसार्ख में लेखा जोखा का कार्य करता है है उनको नियायद ही इसका जाता है, क्योंकि आपके कर्मों कफल देने की छमता इनके पास रहते हैं, अभी ये जा रहे हैं, गुरु के नचत्र में, जिसका नाम है पूर्व भद्रपद, या नचत्र अंतिम इस्तिती को दर्शाता है, वो चाहे कार के हों, चाहे जीवन के हों, परिशानियों के हों, देखिए ये मीन रासी में जाने वाला नचत्र है, और इसके दो पद दिखाई देते हैं, और जो पद है ना, हम कहते हैं कि सया के दो पद, सया के नहीं है, द्रशल वो, जो हमारी अंतिम इात्रा निकलती है, तो अंतिम इात्रा अर्थी के दो पद होते हैं, वो वाले पद हैं, तो अगर हम इसको कहें कि नहीं, ये स्टार्डिंग का पद है, नहीं, तो ये अंतिम संसकार की और बढ़ता हूँ अनचत्र है, तो संसार से समापन की बात हो, आपके कर्मों में औरोधों को समाप्त करने की बात हो, परेशानियों को समाप्त करने की बात हो, तो हर तरह से समाप्त करके नए अध्याय को आरंब करने की बात यहां नचत्र करता है, और शनिदेव भी यही करते हैं, दोनों की नेचर में, गुरु का नचत्र है, यहां नचत्र तीन पैर अपने यहीं पे रोक के रखा हुआ है, एक पद्र जाके मीन रासी में लगा के रखा है, तो यहां जीवन के अंतिम दर्शन, आध्यात्मिकी खोज, देवी सक्ति के प्रतिशमरपन, एक नई शुरुवात, एक नई उर्जा, को समेट कर, परमपराओं, मूल्यों की बात करने वाला है, बहुत गहन अर्थों में इसका अर्थ है, तो कैसे फल देगा, आपकी रहसी पे, और आपके लगन पे, दोनों पे देख सकते हैं, इसमें सुबता है, पहला पॉइंट याद रखेगा, पूर्व भद्र पद, सु करेगा, डेफिनेटली सुब करेगा, हर जगा सुब होगा, अगर आप परिशानी हैं, तो परिशानी को काट के अलग कर दिया जाएगा, शरीर में घाव है, क्यूडे पढ़ गये हैं, क्यूडे को निकाल के फेंग दिया जाएगा, तो पॉइंट याल रखेगा, कि सब कु पंजतत्तों को, पंजतत्तों में विसरजित करके परमात्मा के धाम के और जाता हुगा, दिखाई देगा, और अगर आपकी दृष्टी सीमित है, तो भीर भैय उत्पन होगा, मित्र, तो यहां करुणा की भावना आएगी, दया की भावना अंदर आएगी, मंगल कारियों को करने की भावना आएगी, सुबता की और बढ़ने की प्रवल संभावनाओं को लेके चलने वाला यहां नचत्र है, और सुबता का कार ये भी आए, कि चैनल को सब्क्राइब ने किया, सब्क्राइब भी करके रखिये, कर लिजिए, बहुत लोगों ने किया है, सरवादिक मैं रासिव ब्योडियो बनाने का जरूर बताऊंगा, तो कलात्मत छमताओं में विकास होगा, प्रतिभाव आपकी निखरेगी, इमानदारी सत्य निष्ठा को आप महत्तो देंगे, आप थोड़ा सा आत्म निरिच्छन करते हुए बढ़ेंगे, क्या करेंगे, आत्म निर सत्रह अप्रैल के बार ज्यादा उठेगी, तो नए चीजों को करने का है, चारतरह से प्रभाव देगा, पहला आप जो देखेंगे, इचली चारतरह का प्रभाव नहीं मिल पाएगा, पॉइंट तो चारतरह का प्रभाव देने की बात कर रहा है, लेकिन ये दूसरे पदा में ही वक्री हो जाएंगे साइद, मैं चिक कर लिता हूँ, सनी महराज 6 अप्रैल को पूरभादरपद में प्रथम पदा में जाएंगे, 17 मही तक प्रथम पदा में रहेंगे, 17 मही को दुती पदा में जाएंगे, और 18 अगस्त को दुती पदा में ही वक्री हो जाएंगे, और यह 3 अक्टूबर को फिर सत्विसा में वापस आएंगे तो 9 मार्च से 3 अक्टूबर तक कर समय चलेगा, पहला पॉइंट आपको यह पता होना चाहिए, 9 मार्च से 3 अक्टूबर तक कर समय सनी देव गुरू जैसा फल देंगे, गुरू क्या करते हैं, गुरू ज्यान के क कारियों के कारक हैं तो जीवन में मंगल होंगे मंगल भवन अमंगल हारी अमंगल का हरन कर लेंगे मंगल कारे कराएंगे मतलब कोई ब्यक्ति समय बहुत कष्टों में था उपरेशानियों में था और जीवन कि ये डोर टूट नहीं रहे थी तो जीवन की डोर भी कतम कर देंगे वही बहुत कष्ट हो गया जाओ यार इतना कष्ट नहीं जहलना है या कोई पीडाएं थी कोई रिस्ते थे हाँ एक चीज़ को ध्यान रखेगा या क्योंकि ये अंतिम बाला नशत्र है सड़े गले हुए रिस्ते हैं दवाव हैं वो सनी इनको तोड़ के बाहर कर देगा वो लेगा नहीं इनको मुक्त हो जाने तो इनकी कोई आविशक्ता ही नहीं है सनी देव यहाँ पे मेस और ब्रिशव नवांस का ही फल देंगे कहाँ पे चल रहे हैं यहां चतुर्त भाव में और यह गुरू महराज के नच्छत्र का प्रभाव लेके फल देंगे लेकिन नवांस में मेस और ब्रिशव का प्रभाव देंगे मेस क्या है मेस आपके कुंडली में रिण रोग परेशानी सत्रूँ से सम्मंदित है अतहा यहां पे सनी देव जब जाएंगे मतलब 6 अप्रैल से सनी महराज यह प्रयास करेंगे कि आपके जीवन में रिण से, रोग से, परेशानी से फालतू के दवाव से या मुकदमा वाजी से आपको डिस्कनेट कर दें फालतू की चीज़ों को बोलेंगे भई अब तुम जाओ अतित्य तुम कब जाओगे तो अब तुम कब जाओगे उनको भेज देंगे जैसे ये ब्रिसब नवांस में करेंगे तो ब्रिसब क्या है? ब्रिसब आपके ब्यापार का नवांस है तो ब्यापार के नवांस में जाने के बाद आपके ब्यापार में आ रहे और रोध को दूर करेंगे आपको ब्यापारी के लाव देंगे क्योंकि सुख से सुख का सम्मंध बनेगा थोड़ा सा जूतिस तो आप लोग सीखी गए हैं और नहीं सीखें तो कोशिश करिए बहुत मज़ेदार चीज है या 17 मई से जाएंगे 18 अगस्त को वक्री होंगे लेकिन यहीं पर वक्री रहेंगे फिर ये 18 अगस्त सिप्टेंबर में धीरे से फश्ट पदा में आ जाएंगे तो बेहतर परिणाम देते हुए दिखाई दे रहे हैं दो ही नवांस का फ़ल देंगे मैं जटके में चार नवांस आपको बताने वाला था लेकिन चार नवांस का फ़ल नहीं देंगे क्या कहां कैसे इस से लाब ले सकते हैं तो पॉइंट यहा रहाय मित्र कि आपको लेकिन इसके जो देवता है न यह भगवान स्यू से जुड़े हुए है लेकिन यहां नच्छत्र भगवान विश्णू का क्रिपा प्राप्त नच्छत्र है एक पद अजा एक पद करके एक देवता है भगवान सियू का ही सुरूप है एक पैर से चलते हैं तो वो भालतू की चीज़ों को डिस्कनेट करने के लिए है इसका प्रतीक दो मुहाँ बिक्ति है जो द्वैत में चिपी हुई अधुद छमताओं का प्रतीक है आध्यात्मिक यात्रा करवाता है अंतर ग्यान डेफिनेटली करवाएगा भगवान सियू की वो सकती है जो परिशानियों को काट देती है ठीक है ना इसलिए आध्यात्मिक जुकाव जरूर होगा तो भगवान सियू की आराधना लेकिन यहां नचत्र भगवान विश्नु की क्रिपा प्राप्त नचत्र है इसलिए भगवान विश्मों का थोड़ा से क्रिपा जुरूर प्राप्त करिएगा ठीक कि और खास बात मैं आपको बता दूं हाँ एक बहुत इंपोर्डन बात प्चीसवान चत्र है कौनसा प्चीसवान चत्र है अब धीरे धीरे आगे बढ़ रहे है यात्रा तो अपने स्वास्त का विश्यद ध्यान रखेगा इस नचत्र के प्रभाव से बाया, पाट, शरीर का थोड़ा सा दवाव में आएगा आते, पेट, जंगा, टान, थोड़ा सा तखने में यहां पर परिशानी आ सकती है खासकर उदर विकार होगा इसमें गैस की परिशानी बढ़ेगी मा से भी सम्मंदों में थोड़ा सा परिशानी रहेगी तो कि वायु प्रदान अच्छतर है इसलिए थोड़ी से वायु समंदी पीड़ा मिल जाना बहुत सहज होता है तो इसके सुवता के लिए ओम अजयक पदे नमः या पूरा वैदिक मंतर आप चाहें तो पूरा वैदिक मंतर जाब करिए सुभ परिणाम मिलेगा आप नहीं कर सकते ओम नमः सिवाय का जाब करिए और भगवान विश्नु के मंतर का जाब जरूर करिए साम को सोते समय नम विश्नु शाष्ट नम इस समय सुन के सोया करिएगा अच्छे सपने आएंगे अच्छे चीज़े होगी एक और बहुत इंपोर्टन चीज आपके रासी और आपके लगन पे चुकि ये विश्टनी देओ आपके भूमी भवन वाहन के स्वामी है पराक्रम के स्वामी है और ये भगवान विश्णू की कृपा प्राप्त नक्षत्र में गोचर कर रहे हैं अतहाँ आप चाहते हैं कि भूमी भवन वाहन से सम्मंधित चीज़ें जद्यव मैं इस बीच देख रहा हूं कि कापी ब्रिष्टी का रास्त के जातक उन्होंने आवास की विवस्ता कर लिया है वाहन की विवस्ता कर लिया है या जमीन का टुकडा परच Simmons कर लिया है परच Army करने की और आगे बढ़ रहे हैं अभी यालग बात है मित्र की साथ कुरोνε लोगों में से हो सकता है 50 person लोगों को ना मिल पाए लेकिन मिलेगा आपको बसे इसलिए या सारी परिहार जो उपाए है उनको करने से लाब तो होगा ठीक है ना definitely लाब होगा अभी देखिए धीरे से ग्रिश्म का मौसमा रहा है तो भई अब आपके ठंडी सब के साथ ठंडी नहीं लगेगी किसी को तो रजाई कम्मल है या नहीं है लेकिन अभी आराम से नीद आएगी तो घर का जो आपका मित्र डारिक्सन है एक होता है वास्तु वास्तु आप लोगों ने सुना है आजकल अच्छा आजकल बड़ा संभल के रहिएगा मतलब ऐसे ऐसे स्टूलाजर आए हुए है मार्केट में जिनको सिर का पता नहीं और पूश्च का पता नहीं उटपटांग बयानवाजी करते हैं कली एक भद्र महिला का लिंक मेरे पास आया उस लिंक को मैं देख रहा था जरूर देखे कितना उटपटांग बयानवाजी कर रही है अब देखे इनको ये नहीं पता है सोरे मेस रासी में कब जाता है कुछ नहीं बस गाड़ी में बैठे हैं और फैसन बन गया है न कुछ भी आजकल लोग कुछ भी बोल देते हैं और अगर आप महिला हैं तो आटीप टाप करके बैठी हैं तो भई व्यूज बढ़ जाते हैं अब मैं क्या कहूं इन लोगों के लिए तो ऐसे जूद्सियों से बचके रहेगा वास्तु का अचकल बहुत जोड़ चला हुआ है आपने इस दिसा में बना लिया ये तो 100% आपको हो जाएगा हार टाइक 100% हो जाएगा कैंसा बड़ी अच्छे छी फिस लेते हैं लोग मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ जो अच्छे लोग हो उनको लेना चाहिए वास्तु का मतलब वस्तु का सही जगा रखा होना कौन से दिसा में कौन सी वस्तु होगी कहां पे आपको खाना खाना है कहां रहना है परिशान मत होएगा लेकिन यहां पे थोड़ा सा आप रासी गरहन च्छत्र और थोड़ा वास्तु का भी सहारा लेना चाहिए क्योंकि गलत दिसा में बैटके अगरा भोजन भी करते हैं ना तो पाचन सक्ति में कुम परिशानी आ जाती है कभी आपने सोचा पराथा काल खुब दवा के खा लेजिए पज जाता है दोपार तक सायंकाल चार पराथा काये ना पेट खराब हो जाता है यह इसी को वास्तो बोलते है तो यहां पे घर का जो एक दिसा होती है नार्थ एकोती है इस्ट इकोती है नार्थिस्ट नार्थिक इष्ट से लगवख साथ डिगरी और नार्थ में आए नार्थिस से थुढ़ा और नार्थ में क्यूं यहाँ पे आएं भई आप पूछ सकते हैं भई मैं क्यूं आऊं इसलिए आप आईए कि आपकी बृष्चिक लगन है ब्रिश्ची करासी है आपके कुंडली में जो हस्त नचत्र है कौन सा नचत्र हस्त नचत्र है वो हस्त नचत्र की इस्थिती जो बन रही है हस्त नचत्र की इस्थिती जो बन रही है वो नार्थ इस्थ से साथ डिगरी और नार्थ में आके बन रही है और हस्त नचत्र स्वार यहां पे मैं भी गड़वर तर गया बॉह सी ज़े ने रिठ हस्त नहीं उसको बूलते हैं स्रवंणन चट्र का बगवान विश्णु का क्रिपा प्राप्त न चत्र Hai तो इसलिए मैं आपको बहुत को सो थे समय गबवानन विश्णु का नाम सुनके सोना आपके लिए बहतर हो प्राप्त कर पाएंगे तो यहां पूरो भाद्रपत नचत्र की क्रिपा आपको 100% मिलेगी यह बहुत टेक्निकल पॉइंट है सीखने वाली चीजे यद्यापी स्रवना नचत्र गुरु का नचत्र नहीं है वो चंद्रदयों का नचत्र है लेकिन उस नचत्र पे अगर आप उस नचत्र के नर्जी के कनेक्ट कर लिए तो पूरो भाद्रपत की नचत्र के नर्जी 100% कनेक्ट कर पाएंगे या राज की बात है तो उस दिसा में भगवान विश्णू की एक फूटो लगाईए मुस्कुराते हुए आप बहुत पाजिटिव अपने आपको फिल करेंग सनिदेव स्रेश्ट पल देंगे बस एक ही चीज कर रहान रखेंगे कुछ चीजें तूटेंगी कुछ छूटेंगी और तूटना चूटने का सिसिला मित्र जीवन भर चलता रहेगा हम अक्सर जिनको जोडने की कोशिस करते हैं वह तूटते रहते हैं वह तूट जाने दिस जीए जब वो जुडेंगे तो अच्छे से जुडेंगे यहां पे चुकि सुक के स्वामी गुरू के नच्चत्र में चल लहे हैं और गुरू आपके कुंडली में धन के स्वामी है प्रेम के स्वामी है तो धन की इस्तिती बनेगी प्रेम की इस्तिती बनेगी अभी आदान चत्र पे डईया कत्म हो जाएगी जेश्टा वालों पे रहेगे मौका मिला तो स्वतनत्र वीडियो बना के दूँगा राधे राधे खुश रहिए स्वस्त रहिए मुस्कराते रहिए तनाव नहीं लेना है जान लेना मतलब परेशानियों पे विजय प्राप्त कर ले अपका सुन आपका सुन आपका सुन आपका रणरे दिया जाएगे मौका राधे राधे रख या सुन आपका सास्थ रहेगी।